Namaskaram, मैं हूं योगी नित्य और आज मैं आप सबसे चर्चा करूंगा कि सुबह उठ कर के tambe ke bartan ka pani क्या पीना चाहिए और किस किस को इसे पीना है और किसे ये नहीं पीना चाहिए, क्या ये लाभ करता है और अगर ये लाभ करता है तो किन किन रोगों में, किन किन चीज़ों में ये काम आता है और क्या इसे लगातार हमेशा पी सकते हैं। यदि आप भी इन सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो आप बने रहिए इस कार्यक्रम में। tambe ke bartan ka pani सुबह उठ करके सबको ही पीना चाहिए, बहुत अच्छा है। पर जो अल्सर के पेशेंट हैं, जिनको पेट में कहीं पर अल्सर है या कोई निमोनिया का कोई पेशेंट है या फिर टी बी का कोई शिकार पेशेंट है, इन तीन रोगों में सुबह उठ करके खाली पेट पानी पीने का निषेध है, मनाही है। तो बाकी सब लोग पिएं, बस अल्सर में और टी बी में या निमोनिया में इसे नहीं पिया जाता। इसके अलावा प्रातः उठ करके tambe ke bartan ka pani पीना बहुत ही लाभदायक है, लेकिन तीन माह इसे पीजिए और एक माह तक बंद कर दीजिए। जो लोग लगातार पीते रहते हैं उन्हें अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिलते, इसलिए तांबे की बॉडी को ज़रूरत है, कॉपर की बॉडी को ज़रूरत है, वो ये पूरी करता है बेशक, लेकिन तीन महीना पी करके एक महीना इसे बंद करना होता है। जैसे कोई भी आप टॉनिक शुरू करते हैं, कोई भी मेडिसिन आप लेना शुरू करते हैं ताकत की, तो आप उसे तीन महीने लेकर के एक बार बंद करते हैं एक महीने के लिए, फिर दोबारा शुरू करते हैं, तो ये ज़्यादा अच्छा रिजल्ट्स आता है इसका। इसके अलावा आप ये जो tambe ke bartan का लोटा है इसे भर करके पानी से रात को सिरहाने रख दीजिए, अपने बिस्तर के थोड़ा पीछे कहीं सिरहाने, सिर के थोड़ा आसपास, जहाँ पर आपका रात को हाथ भी ना लगे, ताकि ये ना हो कि आप रात को सिर के पास रखें तो रात को एक बड़ी लंबी एक छलांग मारो, कोई बाजू मारो तो सारा पानी बिस्तर पे आ जाए और सारी रात जाग करके काटनी पड़े। मैं ऐसा भी नहीं कह रहा, लेकिन अपने सिरहाने पास में अच्छी सी जगह पे इसे अगर आप पानी भर के रख देते हैं रात भर, तो इसकी जो ऊर्जा है, इसका जो ओरा है, ये साइंटिफिक बात मैं कर रहा हूँ, कोई टोना टोटका नहीं है। इसकी ऊर्जा से आपको रात भर सपने नहीं आते और नींद बहुत अच्छी आती है, हाजमा बहुत अच्छा रहता है। खाली भर कर के पास रख दिया है रात भर तो इतना लाभ, और अगर आप पीते हैं तो और भी ज़्यादा लाभ है। पीना भी चाहिए, खाली भर कर ही रखने से लाभ नहीं होगा, पूरा लाभ लेना है तो रात को भर कर रखें और सुबह हर कोई अपने बिस्तर के पास अपना लोटा रखे।
इसके अलावा कुछ लोग रात को tambe ke bartan में पानी तो रखते हैं, लेकिन उसे आ, सीमेंट या फिर फर्श वाली जगह पर रख देते हैं, जिससे कि सारी रात जो उसमें चार्जिंग होती है, अक्सर पानी रात भर tambe ke bartan में जब रहता है तो वो चार्ज होता है। तो जब चार्ज होता है तो सुबह उठ कर के आप उसे पीते हैं तो वो आपकी बॉडी को ताकत देता है। लेकिन अगर आपने वो फर्श पे रख दिया, किसी ऐसी जगह पे रख दिया जहाँ पे अर्थ हो जाए वो, तो वो आपको लाभ नहीं करेगा, उसकी सारी एनर्जी ज़मीन में चली जाएगी। इसलिए उसे लकड़ी की टेबल पे रखें या फिर लकड़ी का कोई चौरस टुकड़ा नीचे रख करके उसके ऊपर उसको रखें और ढक करके रखना होता है। और इसके अलावा बिल्कुल कस के बंद नहीं करना होता कि जिससे कि हवा ही अंदर ना जाए, तो फिर वो पानी अंदर बहुत उसमें बदबू सी आ जाती रात भर में, बहुत तांबे के अंदर से उसकी जो हमक है, हुमस है, वो भी उसमें कहीं ना कहीं उसकी स्मेल आती, तो पानी पीने का दिल नहीं करता। इसलिए हल्का सा ढक के उसको रखना होता है। इसके अलावा कुछ लोग सुबह स्टील का गिलास पकड़ते हैं और उसमें ये पानी डालकर पीना शुरू कर देते हैं। ये बिल्कुल गलत है। रात भर ये तांबे के साथ रिएक्ट करता रहा, उसमें ये चार्ज होता रहा। सुबह उठकर अगर इसे किसी और मेटल का स्पर्श जब होगा तो इसकी चार्जिंग जो इसमें आयंस कलेक्ट हुए हैं वो कहीं ना कहीं ख़राब हो जाते हैं। तो आप इसे सुबह या तो कांच के गिलास में डालकर पीजिए या फिर सीधा लोटा मुंह लगा करके पी लीजिए, तो आपको बहुत ही लाभ करेगा। मैं बता दूं कि फिर से कि तीन माह तक इसे पीना है, फिर एक महीने के लिए बंद कर देना है। एक महीना जब बंद करें तो फिर मिट्टी के बर्तन का पानी पी लीजिए या चांदी के लोटे का, चांदी के बर्तन का पानी पी लीजिए। इसके अलावा जो लोग बहुत ज़्यादा, जिनकी हड्डियां कमज़ोर हैं, बी पी डाउन रहता है, शरीर में ताकत नहीं है और सर्दियों का दिन है और ठंड बहुत ज़्यादा लगती है, तब इसमें आप कोई सोने की चीज़ डाल सकते हैं। सोने का कोई गहना, सोने का कोई सिक्का यदि आपके पास है तो, नहीं तो तांबा भी अपने आप में सोने जैसा ही है, कोई इसमें कमी नहीं है। लेकिन आप ज़्यादा लाभ अगर लेना चाहते हैं तो इसी पानी में रात को कोई सोने की चीज़, गहना आदि डाल दें, तो ये सर्दियों में पानी को और ज़्यादा चार्ज कर देगा। और गर्मियों में कोई चांदी का सिक्का या चांदी की कोई गिन्नी या फिर कोई आ, कोई भी गहना घर में कोई चांदी का पड़ा हो छोटा मोटा, तो वो उसमें डाल दिया, प्योर होना चाहिए। तो वो आप रात भर tambe ke bartan में उसे जब डाल के रखा तो वो कहीं ना कहीं चांदी का भी उसमें योगदान आ जाता है, चांदी का भी तत्व उसमें आ जाता है पानी में। पानी में कोई चांदी नहीं घुल जानी होती, तांबा नहीं घुल जाना होता, इसके बस आयन्स आ जाते हैं, इसकी चार्जिंग हो जाती है पानी में। उसका जो माइक्रो लेवल, जितनी हमें मात्रा चाहिए होती है तांबे की, चांदी की, वो रात भर पानी में चार्जिंग हो जाती है। तो कोई इसमें ये नहीं है कि आप आ, क्या तांबा मिलेगा कि नहीं मिलेगा, चांदी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, सब मिलेगा, जितना शरीर को चाहिए मिलता है, अच्छा खासा मिलता है। इससे एजिंग रुकती है और जल्दी बाल, जो लोगों को ज़्यादा बाल झड़ते हैं तो उन लोगों के बाल एकदम झड़ने बंद हो जाते हैं। खासकर जिनका हीमोग्लोबिन कम है, आयरन की कमी है, आयरन को पचाने के लिए बॉडी में आयरन ज़्यादा रहे अच्छा, उसके लिए कॉपर बहुत ज़रूरी है। तो कॉपर आप जब सुबह उठ के tambe ke bartan ka pani पीते हैं तो आपको भूख भी खुल के लगती है, हाजमा भी दुरुस्त होता है और नींद भी अच्छी आती है, पेट ठीक रहता है, एच बी बढ़ता है और भी बहुत ना जाने कितने लाभ हैं। लेकिन आप अगर इसे रोज़ाना पीना चाहें तो तीन माह तक कीजिए और फिर एक महीना बंद रखिए, तभी ये अच्छा रिजल्ट दे पाएगा। इसके अलावा गठिया में जिनको जोड़ों का दर्द है, जिनके जोड़ पूरे ये जाम हो जाते हैं या त्वचा पे दाग धब्बे झाइयाँ आ जाती हैं, ये चेहरे पर बहुत ज़्यादा काली तिल्ली सी, तो उन सब के लिए दाग धब्बों के लिए छोटे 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 धब्बे चेहरे पे पड़ जाते हैं, निशान पड़ जाते, तो ये सब चेहरे की भी, ये पूरा स्किन का भी ख्याल रखता है ये प्रातः paani prayog. थायराइड के रोग में जिनका थायराइड कम काम करता है या थायराइड की सिक्रीशन ज़्यादा बनती है, पीलिया है, तमाम ऐसे रोग जो मैं बोल रहा हूँ इस video में या नहीं भी कह रहा हूँ, उन सब में ये प्रातः पानी का प्रयोग, ushapan जिसे कहते हैं, ये बहुत ही कारगर है, हर किसी को करना चाहिए। और भी बहुत सारी जो जानकारियां हैं समय समय पर मैं आपको स्वास्थ्य से जुड़ी हुई, योग से जुड़ी हुई, आरोग्य से संबंधित, एक्यूप्रेशर और हमारे ऋषियों की जो आर्ष परंपरा, आहार विज्ञान, आयुर्विज्ञान, आयुर्वेद, ये सब जो है, गव्यपैथी, जो कुछ भी मैंने ऋषियों से, योगियों से अपने बाल्यकाल से ही मैं इस मार्ग पर चलता रहा, ध्यान कैसे करें, ये सब मैं आपको बताता रहूँगा। उसके लिए आप हमारे साथ बने रहिए। नमस्कार।